दोस्तों, ये बात है 1968 के आसपास की, जब film vishwas पर काम चल रहा था, जिसका म्यूजिक दिया था kalyanji Anandji ने। उन दिनों में गीतकार गुलशन बावरा नए-नए फिल्म इंडस्ट्री में आए थे। तब किसी ने उनकी मुलाकात करवा दी kalyanji Anandji से और फिर बातचीत होने लगी। तब बात करते करते अचानक गुलशन बावरा रोने लग गए। तो कल्याण जी ने रोने की वजह पूछी। तब गुलशन बावरा जी रोते रोते बोले, उन्होंने पंजाबी में कहा कि एक कुड़ी ने मैनू छड़ दिता ही, यानी एक लड़की ने मुझे छोड़ दिया है, उसने सोने चांदी की दीवार ना तोड़ के मेरा प्यार भरा दिल तोड़ दिया। गुलशन बावरा जी की ये बात सुनकर kalyanji Anandji का कहना था कि इस पर तो एक गाना बन सकता है, ये तो किसी गीत का मुखड़ा भी बन सकता है। उसके बाद गुलशन बावरा जी ने थोड़ा सोचा और पूरा गाना ही लिख डाला, जिसके बोल थे, चांदी की दीवार न तोड़ी, प्यार भरा दिल तोड़ दिया, एक धनवान की बेटी ने निर्धन का दामन छोड़ दिया। ये गीत सबको बहुत पसंद आया और film vishwas में इस गाने को रखने का फैसला लिया गया। म्यूजिक डायरेक्टर kalyanji Anandji के पसंदीदा गायक हुआ करते थे मुकेश जी, और उन्होंने मुकेश जी से ही ये गीत रिकॉर्ड करवाने का सोचा। फिर सिंगर मुकेश जी को बुलाया गया। मुकेश जी की दर्द भरी आवाज़ में यह गाना बहुत बेहतरीन बन गया था। जब सिंगर मुकेश जी इस गाने को रिकॉर्ड करवा रहे थे तब बाहर बैठे गुलशन बावरा बस रोए जा रहे थे। और जब मुकेश गीत कंप्लीट करके स्टूडियो से बाहर आए तो माहौल इतना गमगीन हो गया था कि गुलशन बावरा 2 घंटे तक मुकेश जी के पास बैठकर बस रोते ही रहे। सबने उनको बहुत समझाया और काफ़ी देर के बाद माहौल थोड़ा सा खुशनुमा बन पाया था। इस तरह से ये गाना रिकॉर्ड हुआ। गुलशन जी का पूरा नाम था गुलशन कुमार मेहता। उनको बावरा टाइटल भी kalyanji Anandji ने ही दिया था और वो प्यार से गुलशन बावरा जी को गुल्लू कहकर ही बुलाते थे। दुख तो हर इंसान की ज़िंदगी में होते हैं, बस तय हमें करना है कि उन दुखों को पकड़कर बैठे रहें या ज़िंदगी की एक नई शुरुआत करके उन दुखों को दरकिनार कर दें। तो दोस्तों, अगर इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए।